तो दोस्तों, अगर आज आप छोटे से बच्चे से भी पूछेंगे कि बेटा आपको कौन से कपड़े चाहिए, तो वो सिंपल सा बोलेगा जीन्स। तो दोस्तों, ये जो जीन्स है, बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हो, औरत हो, आदमी हो, लड़के हो, लड़कियां हो, सबकी पहली चॉइस हो। अमीर से लेके गरीब तक, करोड़पति तक, सेलिब्रिटी तक, सबकी एक पहली चॉइस बन जाती है जीन्स। तो जी हाँ दोस्तों, जो जीन्स को आप लोग आजकल इतना फैशनेबल देख रहे हैं, आपको इस जीन्स के पीछे का जुड़ा इतिहास क्या आपको पता है? और एक बात और, आप लोग जीन्स पर अक्सर ये देखते होंगे छोटी सी पॉकेट, इसका क्या काम है? और ये जो आप देखते हैं बटन्स लगे होते हैं जिनको हम रिवेट्स बोलते हैं, इसका क्या काम है, ये क्यों लगाया जाता है? तो दोस्तों, मेरा नाम है संग्राम और आज अपने चैनल Mind Shrapers पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जीन्स से जुड़े कुछ ऐसे बातें जो आज से पहले शायद ही आपको पता होंगी, और इन सब सवालों के जवाब तो जिसको जानने के लिए चलते हैं सीधा अपनी वीडियो में। दोस्तों, अगर मैं आपसे सिंपल बोलूं कि आप जीन्स को पहनकर मार्केट में चले जाएं तो आप चले जाएंगे, लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं किसी मजदूर के कपड़े पहनकर आप मार्केट में चले जाएं तो आपका क्या जवाब होगा? मैं तो उसको घर में ना पहनूं मार्केट तो बहुत बड़ी बात है, जीन्स को तो आप पार्टी में पहन के चले जाते हैं। तो दोस्तों, जिस जीन्स को आज आप लोग बड़ा फैशनेबल ट्रेंड मानते हैं, एक टाइम पर इसकी शुरुआत मजदूरों को पहनने वाले कपड़े से की गई थी। तो दोस्तों, बात है बहुत पुरानी और ये है जीन्स की अनोखी कहानी। तो चलते हैं जीन्स के रोमांचक इतिहास पर। तो दोस्तों, बात करते हैं सोलहवीं शताब्दी में भारत की। तो भारत में जीन्स जीन्स के नाम से नहीं जानकर डुंगरी के नाम से जानी गई। डुंगरी जो होता था सूती का मोटा कपड़ा होता था, जो कि सर्दियों में गर्म और गर्मियों में ठंडा होता था, और ये अक्सर ये कपड़ा बाहर निर्यात किया जाता था, मतलब एक्सपोर्ट करा जाता था। तो दोस्तों, उस समय नाविकों की शिकायत ये थी कि उनके कपड़े अक्सर फट जाया करते थे और साफ सफाई के दौरान उनके कपड़े गीले भी हो जाया करते थे। तो ये कपड़ा गीला और सूखा दोनों पहना जा सकता था, क्योंकि जीन्स के पानी सूखने की क्षमता सबसे ज़्यादा होती है। तो उस समय डुंगरी कपड़ा ऐसा था जो कि प्रचलन में आया। तो दोस्तों, बात करते हैं जीन्स के वर्ल्ड लेवल विस्तार पर। तो इसका जो ज़्यादा श्रेय जाता है वो जाता है इटली के छोटे से टाउन ट्यूरिन पर। और ट्यूरिन में जो माल कच्चा मंगाया जाता था वो मंगाया जाता था फ्रांस के छोटे से शहर निम्स से, और निम्स को फ्रेंच में बोला जाता था दे निम। तो दोस्तों, दे निम के ही नाम से आज हम कपड़े को जानते हैं डेनिम। और इस डेनिम की पहचान ये है कि डेनिम बहुत ही मजबूत कपड़ा माना जाता था। और दोस्तों, जो जीन्स बनाने के लिए ब्लू कपड़ा जो होता था हमारा, नीले कपड़े का इस्तेमाल इसलिए करा जाता था क्योंकि नीले कपड़े पर गंदगी सबसे कम पता चलती है, जिससे मजदूरों के कपड़े जल्दी गंदे हो जाया करते थे, वो डेनिम के कपड़े पर जल्दी गंदे ना पता चले। जी हाँ दोस्तों, जो कपड़ा इसके लिए इस्तेमाल किया जाता था उसको आप लोग जानते हैं, जीन्स भी आजकल डेनिम के कपड़े से बनती है। और आप जिसको जीन्स जीन्स बोलते हैं वो जीन्स एक पैंट बनाने के बाद उसका नाम जीन्स पड़ा, जिसका नाम हमारा जिनोवो के नाम पर आया। तो बेसिकली हमारे डेनिम का कपड़ा जीन्स बनाने के लिए इस्तेमाल होता था, लेकिन जीन्स अपने प्रचलन में एक पैंट की तरह आई 18वीं शताब्दी में, जी हाँ एटीन सेंचुरी में।
तो दोस्तों, आप शुरुआती दौर में अगर देखेंगे तो ऊपर लिखा हुआ the birth of blues. Birth of blues से सिंपल मतलब था शुरुआती दौर में हमारी जीन्स को जीन्स नहीं जाना जाता था। उस समय हमारी जीन्स को ब्लू जीन्स माना जाता था और ब्लू जीन्स के ही नाम से पुकारा जाता था। और ये दौर बहुत लंबा चला। और दोस्तों, उस समय हमारे जो डेनिम का कपड़ा था उस पर हमारी ब्लू कलर की डाई करी जाती थी और ये कलर दोस्तों मज़दूरों को ध्यान में रखते हुए लिया गया था।
पीछे इस फोटो में आप देख रहे होंगे मजदूरों को काम करते हुए और राइट में सबसे ऊपर दो मजदूर सामान को लेकर एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाते थे। तो इस तरह के कामों में मजदूरों के कपड़े ज़्यादा गंदे होते थे और हमारे ब्लू कलर पे जो कपड़ों की गंदगी होती थी वो आसानी से छुपाई जाती थी और मजदूर एक कपड़े को काफ़ी दिनों तक पहनकर काम कर सकते थे। दोस्तों, शुरुआती दौर पे हमारे जीन्स में जिपर यानी चेन नहीं होती थी, उसमें इस तरह के बटन्स होते थे। आगे चलकर हमारे जीन्स में जिपर्स का प्रयोग किया गया। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसी ऐसी बातें जीन्स से जुड़ी हुई जो आपको आज से पहले शायद ही पता हो, और इस वीडियो को कंप्लीट देखें ताकि आपको जीन्स से जुड़ी हर एक जानकारी प्राप्त हो सके और आपको कोई और वीडियो देखनी ना पड़े। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं अपनी वीडियो में और आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें।
तो दोस्तों इसके पीछे हाथ है हमारे एक मशहूर व्यापारी लेवी स्ट्रॉस का। जी हाँ दोस्तों, लेवी स्ट्रॉस अठारह सौ इक्यावन में अपने बड़े भाई के साथ जर्मनी से न्यूयॉर्क गए, जहां पर इन्होंने अपने भाई का गुड्स का बिजनेस ज्वाइन करा। फिर इनको खबर मिली कि सैन फ्रांसिस्को में गोल्ड माइंस का काम चालू हो चुका है, वहां पर मजदूर है। तो इन्होंने अपना काम, अपना बिजनेस ये न्यूयॉर्क से शिफ्ट हुए 1853 में, अठारह सौ तिरपन में सैन फ्रांसिस्को में, जहां पर इन्होंने अपना खुद का ड्राई गुड्स बिजनेस चालू करा, जहां पर एक कच्चे माल और डेनिम के कपड़े का थोक व्यापार करने लग गए। और जीन्स का जो प्रचलन चालू हुआ, एक बहुत ही मशहूर टेलर जिनका नाम है जैकब डेविस, उस समय इन्होंने जीन्स के पैंट का एज अ जीन्स प्रचलन चालू करा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हुआ क्या था उस समय की बात है, इनके पास एक दिन एक मजदूर आता है जो बोलता है कि मेरे कपड़े अक्सर काम करने से, और कई लोग तो कहानी बताते हैं कि एक बार एक वाइफ अपने वुड कटर यानी कि लकड़हारे पति के लिए एक ऐसी पैंट सिलवाने आई कि जो अक्सर वो काम करते समय फाड़ देते थे, तो उनकी एक ऐसी पैंट की जरूरत थी कि जो बहुत मजबूत हो। तो जैकब डेविस के आपके दिमाग में एक ख्याल आया, क्यों ना जो मैं कपड़ा डेनिम का लेकर आता हूँ लेवाइस स्ट्रॉस के गोडाउन से, तो उससे एक ऐसी पैंट बनाई जाए। और इन्होंने एक सबसे अच्छी बात ये करी कि इन्होंने पैंट में जो कमज़ोर जगह होती है, जैसे पॉकेट हुआ, उस जगह पर कॉपर के रिविट लगा दी। तो जी हाँ दोस्तों, ये जो कॉपर के रिविट आप लोग देखते हैं, तो आपका जो जवाब मिलने वाला है यहाँ से, तो दोस्तों पॉकेट्स की मजबूती के लिए इन्होंने जैकब साहब ने जो डेनिम की पैंट बनाई, एक ऐसा मजबूत कपड़ा जो जल्दी फटता नहीं था। और ये आप देखते हैं जीन्स का कपड़ा पीछे से वाइट और आगे से ब्लू होता है, एक मजबूत कपड़ा था और ये रिविट ने उस पैंट को एक एक्स्ट्रा मजबूती प्रदान करी। तो दोस्तों उस लेबर ने जैकब डेविस से आपसे आगे कहा कि आप इस पैंट को बनाइए, क्योंकि लेबरों को देखते हुए मजदूरों के लिए बहुत ही अच्छी पैंट है, बहुत ही मजबूत पैंट है। तो जैकब डेविस साहब के दिमाग में एक आइडिया आया, क्यों ना इस पैंट को मैं अपने नाम पे पेटेंट करा लूँ। लेकिन दोस्तों उस समय पेटेंट कराने के जो पैसे होते थे वो 68 डॉलर होते थे, और उस समय जैकब डेविस साहब के लिए छोटी रकम नहीं थी। उन्होंने सोचा क्यों ना जहाँ से अपना होलसेल का माल लेवी स्ट्रॉस के गोडाउन से लेकर आते हैं, क्यों ना उनसे बात करी जाए। तो इन्होंने उनको 1871 में पत्र लिखा और उनसे कहा कि हम लोग पार्टनरशिप में एक ऐसा काम करते हैं, मैंने एक ऐसी पैंट बनाई है जो कि मजदूरों के लिए बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो दोस्तों शुरुआती दौर में इस पैंट को मजदूरों के लिए बनाया गया। लेवी स्ट्रॉस ने इनकी बात मान ली, उन्होंने कहा कि हम पार्टनरशिप करेंगे। इन्होंने अठारह सौ बहत्तर में पेटेंट के लिए अप्लाई करा और दोस्तों 20 मई अठारह सौ तिहत्तर में इन लोगों का पेटेंट अप्रूव हो गया।
तो दोस्तों, उस समय लिवाइस स्ट्रॉस को का यानी सैन फ्रांसिस्को में जो कंपनी थी उसका सिंबल ये था जो एक मजदूर को रिप्रेजेंट करता है, और यही उस समय का ट्रेंड था जो जीन्स के लिए लिया गया था कि ये जीन्स मज़दूरों के लिए बनाई गई थी। तो दोस्तों उस समय ये जीन्स जब पेटेंट हो गई थी, इसका लिवाइस का जो था पहला लोगो इस तरीके का था, लिवाइस स्ट्रॉस एंड कंपनी, जिसमें आप लोग देख रहे हैं कि नीचे पेटेंटेड इन यूएस लिखा हुआ है, मई ट्वेंटी एटीन सेवेंटी थ्री। दोस्तों अब यहाँ सिंपल आप देखिए जिसमें नीचे 501 कोड लिखा है, इसकी बात हम आगे वीडियो में करेंगे, बहुत अमेजिंग फैक्ट है। खैर आप इसमें देख रहे होंगे दो हॉर्सेज हैं जो कि हमारे जीन्स में लगी रिविट को रस्सी से बांधकर खींच रहे हैं, यानी उसको खिंचवाया जा रहा है, जिससे दोस्तों इसमें लिवाइस के पैंट की रिविट की पॉकेट जो होती थी, रिविट लगे पॉकेट की स्ट्रेंथ को दिखाया गया है कि ये जीन्स बहुत मजबूत है और इस जीन्स को मजदूरों के लिए बनाया गया है। इस जीन्स की स्ट्रेंथ को दिखाने के लिए ये सिंबल था।
और दोस्तों आज भी आप देखते होंगे लिवाइस की पैंट पर लिखा होता है पेटेंटेड ट्वेंटी मई 1873। हाँ तो दोस्तों ये पेटेंटेड थी। उसके बाद जीन्स ने मजदूरों की दुनिया में एक ऐसा अनोखा बदलाव करा जिसके बाद जीन्स लोगों के लिए एक प्रचलन बन गया। बात करते हैं इस पे बनी एक आप देखते होंगे छोटी सी पॉकेट। तो दोस्तों इस पॉकेट को बहुत से लोगों से पूछा जाए तो वो बोलते हैं ये पॉकेट तो सिक्के रखने के लिए काम आती है, एक्स्ट्रा छोटे बहुत पेपर या कोई भी छोटे सामान रखने के लिए होता है। तो दोस्तों आपको बता दूं ऐसा बिल्कुल नहीं है। 1878, जी हाँ दोस्तों 1878, उस समय काउबॉय ने पैंट पहनना चालू करा और उनके पास आप लोग देखते होंगे चेन से बंधी एक घड़ी होती थी। इस घड़ी को रखने के लिए उनको जगह चाहिए थी, तो ये घड़ी को देखते हुए उस समय लेवाई स्ट्रॉस ने यानी लेवी स्ट्रॉस ने इस कंपनी ने जीन्स में छोटी छोटी पॉकेट बनाना चालू करा जिससे कि काउबॉय अपनी घड़ी को इसमें आराम से सुरक्षित रख सके। तो दोस्तों पता चला इस छोटे पॉकेट का राज क्या था, ये कोई सिक्के रखने के लिए नहीं होती है, छोटी सी वॉच को रखने के लिए बनाया गया था जो कि काउबॉय के लिए थी। अब दोस्तों बात करते हैं जीन्स का आम दुनिया में आना। तो दोस्तों हॉलीवुड मूवी में 1950 में एक्टर जेम्स डीन ने अपनी movie rebel without a cause में जीन्स को पहनकर शूट किया था, जिसके बाद यूएसए में इसका क्रेज बहुत ज़्यादा बढ़ गया और उन्होंने काउबॉय लुक में इस पैंट को पहना। और धीरे धीरे देखते देखते 1975 में जीन्स यूएसए का एक आम कपड़ा बन गया और लोगों के बीच इसका क्रेज बहुत ज़्यादा फैलता चला गया। और धीरे धीरे ये ट्रेंड चालू हो चुका हमारे गर्ल्स के बीच में, लड़कियां भी कपड़े पहनने लग गई, ये पैंट पहनने लग गई। और दोस्तों इंडिया में जो हमारी पहली जीन्स बनी वो अरविंद मिल्स की बनी जो 1995 में चल चुकी थी। और उस जीन्स के आने के बाद हमारी बॉलीवुड मूवी में भी जीन्स का बहुत क्रेज बढ़ गया। आप लोग शुरू में देखते थे जीन्स की जो कमर होती थी बहुत ज़्यादा बड़ी होती थी। और दोस्तों हमारे 1965 में थोड़ा सा जीन्स में चेंज लाया गया। उस समय वॉर्न आउट इफेक्ट, यानी जीन्स को जब आप पहन लेते हैं उसके बाद धोने के बाद जो जीन्स लगती है उसको बोलते हैं वॉर्न आउट इफेक्ट, जिसके लिए सैंड ब्लास्ट का यूज़ किया गया। सैंड ब्लास्ट से मजदूरों को सांस लेने में प्रॉब्लम, दमा की शिकायत होने लगी, बहुत से मजदूरों की मौत हो गई। उसके बाद इस चीज़ को बंद कर दिया गया। अब दोस्तों आप लोग देखते होंगे आजकल रग्ड जीन्स, रग्ड जीन्स आप लोग देखते हैं फटी हुई जीन्स, तो इसका क्रेज जो चालू हुआ था वो चालू हुआ था अस्सी के दशक में, जब लोगों ने विरोध के प्रदर्शन में फटी हुई जीन्स पहनना चालू करा, जो देखते देखते धीरे धीरे 2006 में वापस से फटे जीन्स का क्रेज चालू हो गया। और आज आप लोग उस रगड जीन्स को बहुत ही ज़्यादा पहनना पसंद करते हैं और आम जीन्स के मुकाबले रेड जीन्स के लिए आप लोग एक्स्ट्रा पैसे यानी ज़्यादा कीमत देना भी पसंद करते हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं चार फैक्ट ऐसे अपने जीन्स के जिनको सुनने के बाद आप दांतों तले उंगली दबा लेंगे, आपके पैर के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। तो दोस्तों पहला फैक्ट ये है, जो हमारी लिवाइस की पैंट है जिसका कोड होता है फाइव जीरो वन एस। जी हाँ, फाइव जीरो वन एस का मतलब सिंपल होता है, ये लिवाइस की एक ऐसी पैंट है जो कि सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग पैंट है और इस पैंट पे फाइव जीरो वन का मतलब है कि पहले जो जीन्स थी उसमें फ्रंट पे दो पॉकेट आती थी और राइट साइड में एक पॉकेट आती थी और छोटी पॉकेट आती थी जो वॉश रखने के लिए थी। लेफ्ट पर कोई पॉकेट नहीं थी, तो लेफ्ट पॉकेट का प्रचलन चालू हुआ था हमारे नाइन्टीज़ के दशक में, जिसके बाद हमारी टोटल जीन्स में पांच पॉकेट आ गई। और जिस जीन्स को बनाने के लिए अलग अलग तरह के सैंतीस यानी थर्टी सेवन सिलाई मशीनों की जरूरत होती है उस कंप्लीट को पूरा बनाने के लिए। तो दोस्तों ये था फाइव जीरो वन से जुड़ा एक ऐसा फैक्ट जो आपको बहुत ही अमेजिंग लगा होगा। बात करते हैं अपने दूसरे फैक्ट की। तो दोस्तों दुनिया की जो सबसे महंगी जीन्स है वो है सीक्रेट सर्कस, जिसकी कीमत है one point three million dollar. जी हाँ दोस्तों, जिसकी इंडियन कीमत है करीबन दस करोड़ रुपए, दुनिया की एक महंगी जीन्स है। तो है ना दांतों तले उंगली दबाने वाला फैक्ट। बात करते हैं अपने अगले फैक्ट की। तो दोस्तों ऑल ओवर द वर्ल्ड जितनी जीन्स बनती है उसमें से फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, जी हाँ दोस्तों फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो मैन्युफैक्चरिंग होती है अपने एशिया में होती है। ये था जीन्स से जुड़ा अगला फैक्ट। और लास्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, अगर आपकी एक जीन्स को उसके पूरे लाइफ टाइम धोया जाए तो आपको चौंतीस सौ लीटर पानी की जरूरत पड़ती है जीन्स को धोने के लिए पूरी उसके लाइफ टाइम में। तो दोस्तों ये थी जीन्स से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जो आपको आज से पहले शायद ही पता होंगी। अगर आप वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं करा तो लाइक कर दें और इस जानकारी को औरों के साथ शेयर करें, क्योंकि आपकी आम ज़िंदगी से, दैनिक जीवन से जुड़ी एक, एक अनोखी और बहुत ही दिलचस्प कहानी थी। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। और दोस्तों कमेंट करें किसको इस जीन्स के बारे में कुछ ऐसा जानने को मिला जो उसको आज से पहले नहीं पता थी, और कौन सी ऐसी बातें जो आप जीन्स की आज से पहले जानते थे। और दोस्तों इस चैनल पर हम जो लेकर आते हैं चीज़ों के पीछे की हिस्ट्री, तो आज एक हिस्ट्री में और आपके सामने लेकर आया हूँ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में ऐसे कुछ धमाकेदार और मज़ेदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।